नमस्कार दोस्तो आपका मुले यूटुड चेनल parfॉष नानको नाम शुन डी कमपनी में स्वागत्व दोस्तों के लिए मैं तरह था लेक्टि आधीया के लेकर आता रहता हों लेकिन आज मैं आपके लिक्त आज कि आपके लिकं़ मार्केट में बहुत ज़्यांद बिजनेस को आप ड्राइवर्व मेंकिंग बिजनेस जिसको आप ड्राइवल स्क्रूब बोलते हो पी चैनल में जो स्क्रूब लगते हैं वह भी बोलते हो कोई भी टाइब कर जेडल स्कुरू है शीट मेदल स्कूरू है जिंक कुछ भी है सभी एम शीज में बनते हैं दोस्तों जो यह वीडियो आप ज़िए लास तक जुरूद देखना भी उल्ली 1 वीडियो में आपको मैं आपको सारी जानकारी देने लगा उं बताने लगां कि प में होने है अब क्रीड वीडियो को लास जरूर देखना है क्रीडियो में indult to जरूर ने वीडियो में हर एक चर्चान का उसकती है तो क्रीडीओ इप le camera da सबस्द करो चलूरο करना मिलाघन कर आ Bernie को गूंध फीस गारे ह SakYango क्योंकि इतनी डमांड आए चाहिए 20 वेंटे भी मशीन को चलाओगे तो फिर भी इसकी डमांड पूरी ने होगी इतनी डमांड है इसकी मार्केट में तो आज जो आपको दिखाने जा रहा हूँ है यह पहली मशीन है यह हैडर मशीन है इसमें हैड बनता है स्कूल कर रोल स्टेडिंग मशीन है इसमें त्रेड ड़ेगा और वह है पॉलिशिंग ड्रम और इसके साथ एक कटर गेंटर भी साथ में लगता है जो उसके टूल्स को दार लगाने के लिए शार्प करने के लिए काम आता है तो सबसे पहले हैडर का काम होता है यहां पर वायर से लगेगा आगे वायर से यहां से वायर इंसर्ट होगी आगे यहां से अंदर जाके मिशीन आटमेटिक प्रड़क्शन निकालती जाती है आपने बस वायर लगान हेट बनने के बाद इसमें एमीस होती है तो जब इसमें जो इस बन गया मैई होता है, मैब तो इसके बाद ऐगा59 पॉल्षिंग ड्रब मैं मैट्री कोई भी होंगा तो यह बढ़े लगा होगा जो सब मेटीरियल इसमें हैड बनाओगा इसमें बन जाएगा और ऐसा स्क्रीव बन जाएगा इसमें कोई भी टाइप का हैड ना सकते हो फोर एड कोई भी माइनस यह जायगा इसमें अच्छी करें बन गया ऐगा जाएगा इसके बाद लुद्ध मिल लिटें तो आपनी ट्रेंग को के इसमें डाले सब्सक्राइब साथ सब्सक्रानी पाहण पठाइब जिसके इसके इक आदमी पड़ पकाना पड़ताता था कि अगर उसमें automatic उसमें फीड करी जाना है जो पहले पराने मॉडल होते थी उसमें होता था एक आत्म screw को रोगने के लिए लगता है तो आज का मैंने जो लेटस्ट model डिजाइन किया हुआ है यह vibrator system लगा हुआ इसमें जितना material चाहिए आप डाल दो हुए तो automatic vibrator इसमें ले आएगा और यह sensor लगा हुआ है जैसे यह पूरी फीड बर जाएगी यह auto cut कर जाएगा जैसे खाली होएगे screw आगे कम होएगे इसमें तो फिर automatic vibrator चाल जाए तो यह auto system है फुरा इसमें आप जैसे लगा होगे वैसी त्रेट डल जाएगी स्की नीचे कोई भी जाए आपको drywall की चाहिए sheet metal की चाहिए किसी भी type की आपको thread चाहिए wood screw कोई भी है सब इसमें बन जाएगी तो इसमें मशीन की model होते हैं जो सबसे ज्यादा वैसे 2 और 3 इंची model चलते हैं कि 3 इंची चाहिए चाहिए चार मशीन के साथ आपका complete setup हो जाएगा दोस्तों सबसे पहले मैं आपको header की वीडियो दखाने लगा हूं आप देख सकते हैं वायर का रोल लगा हुआ है तो वायर का रोल लगा है आपने वायर फीड कर देनी है मशीन ने automatic screw नहीं जाना है header मशीन में सबस इसके पालिशिंग नेक्स मशीन में डलती है जैसे मैंने आपको बताया है पहले देखो कितना बढ़िया head बना हुआ है four head बना हुआ है यह driver screw बना हुआ है इसमें thread next machine में डलेगा देखो फुली automatic machine है बस आपने वायर लगानी है automatic बनके screw करता जाना है बस नीचे इसके 10 मिट आपने गुमाना है गुमाने को पाद इसको लकड़ी का परादा डलता है साथ में लकड़ी का परादा डालके इसका जो ऑईल होगा ऑईल रिमूव हो जाएगा अब देख सकते हैं इसको ऑईल रिमूव होगे निकल गया है अब यह आएगा roll thread में यह vibrator system लगा हुए स्क्रू गूम के ऐसे तो तो उसमें आजाएगे जहां से फीड होयेंगे आगे में वहाँ पर आजाएगे देख सकते हैं कैसे स्क्रू गूम रहे हैं जैसे अभी देखो यह आगे आगे हैं फीडर में यह स्क्रू ऐसे लाइन में बरकर पूरे हो गए है तो पीछे वाइबरेटर जैसे बंद हो जाता है जैसे लाइन में अकर बर जाएगा पूरे स्क्रू बर जाएगा तो पीछे वाइबरेटर बंद हो जाएगा जैसे स्क्रू आग कि इसमें लेबर की बहुत कम जुरूरत होती है एक स्किल्ड आदमी हो एक हैलपर हो तो सारी मिशीन सो प्रेड कर लेता है खुद दी फुली आटमेटिक पर स्कुरू बनके अब निकलता जा रहा है इसमें आपका हैडर में हैड बन गया पॉलिशिंग ड्रम में पहले इसका रिमूव हो गया पॉलिश भी हो गया साथ में और टूडी भी डल की यह त्रेड भी डल गया अब देख सकते हैं बहुत इजी परसेस है फुली आटमेटिक मेशीन है कोई भी आदमी चला सकते है इसको बहुत इजी परसेस है यह कुछ आपको मैं रिनिंग प्लांट दिखाने लगा हूँ यह देखिए जैसे रिनिंग सैटप लगा हुए पूरा यह कंप्लीट इसने 10-20 मेशीन लगा हु है अब देख सकते हैं यह ड्रैवल शकुरू बना हुआ है कितने बड़ी है क्वालिटी कितनी कौनटी में बनता है यह देखेर और बनके निकल रहे जगा हुए है लुकि पूरा कंपलीट प्लांट लगा हुआ है इसमें अपने इसने ही ट्रीटमेंट प्लांट लगा ब्लैक करने के लिए दो प्रस्यास होते हैं एक तो होता है complete प्लांट लगाना उसमें आपका हो जाएगा उसमें फरनेस आएगी हीट रिट्मेंट प्लांट आएगा कब्लीट आएगा वह एक होता है वह लोग बजट में कोई भी लगा सकता वैसे वह भी जो बड़ा प्लांट हो स्कुर्ण को ब्लांट में एक होगा एसा ड्रण स्पैशल ड्रम बनेगा वह उसके नीचे हीट लगे होते हैं उसकी मैं आपको वीडियो दौंगा आपको जो ड् कोटिंग का परसेस है आप देखो यह बर्नर लगा हुए नीचे उपर ड्रम गूम रहा है तो स्कूरू जैसे बनके रोल थ्रैट से बनकर आएगा तो ब्लैक कोटिंग करनी है आपने तो इसमें आपको बस इतना करना है ड्रम में डालके उसको बस 20 मिनट आदा गंटा गुमा जार गाट वहतती है तो आपको कोई बिकस्कते ब्लैक कोटिंग यह निका है क्यों शeg月 cm कोटिंग कखो दो बने कोटिंग कर सकते हो ज्यां कोटिंग जींग कोटेंग वहतता है तो आपको और ढलाओ शेकां बेकर उसकी में दोने कोटिंग ब आप को समय लग जाएगी जिस सबसे फीज़ समें बन कर आएगा में उसको पहले पानी में साफ करते हैं रहу को साफ करते हैं को एस तो खोटे खोटे ड्रम होते हैं उसमें खोल किये होते हैं उसमें स्क्र्यू डाल कि जब डालोगे उसमें तो आइसेड़ साफ हो जाएंगे उसको एक बार बस पानी डाल के उपर तो आपने जिंक वाले जो ड्रम होते हैं जिसमें जिंक कोटिंग होएगी उसमें डाल देना ह प्लेट्स लगते हैं जिंक की वह में आपको दफाऊंगो सारा तो जिंक उसमें होता रहता है जो उसमा 50 kg का बैरल होता है जिंक कोटिंग ड्रम का उसमें आदे गंटे में 50 kg के प्रडक्शन हो जाती है तो वह ऑटमाटिक बोट जाएगा घूमता जाएगा में एपने जानती जार ही निय является open चलती है ज्यादा चार टाइब होती है गोल्डन को और व्सक्री RIGHT- PETER , चलती है वो जिसमें आपने अगर कोटिंग तरी जिधा ड्रेय में डाल दो अगर करने उपर गोल्ड ब्लू तो उसको बस कलर में डिप करके ड्रायर में डाल दो उसका जो सारा पानी होगा निकल जाएगा तो उसके अगा आपके जो स्कुरू मार्किट में सेल होने के लिए रेडी हो जाएगा दोस्तों यह देखिए आप यह लॉम टेलाइजसे स्कुरू मशीन बन किया है तो एसा देखता है पहले इस सबसके पहले सकुरू हाएगा इसको डरम में डालेंगे ड्रम में डाल के वाश करते हैं पानी से यह पानी जो कि को रहा सब निकाल हो कि अदिखेंगा चर्णेथम को जो बन किया अधिया थे एस ने ड्रम अब देखिए यह ऐसी ड्रम में डाल जैसे समी सिक्रियू को बस इसको डाल के बस निकाल लेना है इसको रखना है जाद ही जिर नहीं रखते है जादा समय नहीं रखते है इसको इसको बस ड्रम में डाला है तो इसको निकाल देना है बस निकाल के इसको एक बारी फिर से पानी में साफ करके इसको जो जिंक बैरल होता है ड्रम होता है जिसमें होएगा उसमें डाल देना है अभी देखो दिखाऊंगा मैं आपको यह देखिए इन्होंने जो पेले जिंक हुआ हुआ है उसको निकाल लेंगे उसके बाद जो अभी जो आइसीड में डाल के लाए है उसको इसमें डाल देंगे इस जिंक को किया हुआ है निकाल दिया है इन्होंने और जो दूसरा जो फिर से जिंक करना है वो ड्रम में डाल देंगे ये देखो आप ये पहले जिंक हुआ उसको निकाल दिया है अब जो जिंक होना है उसको डाल देंगे अंदर ये देखिए आप ये एक ड्रम की कैपसेटी पचास केजी की कैपसेटी होती है एक ड्रम की कि अधे की इसको एदा गंटा बश्ची में जो कैमेकल होता है जींग कि इस में पीशे प्लेट लगी यह जींग प्लेट तो आधा गंटा यह ऐसे गुंबता रहेगा आदे घंटे Fraktionवे मीशinde माल जिंक तो अगर अपने सिरिक काटींग करनी हैं तो यह सिर्फ इसके आसे गू कोंडन गोल्डन कैलर में डालेंगी तो रहेगा अगर और को करना ओपर करताल कैमिकल में डाल द को कुम बने के तो यह र हो जाता है यह इसके बाद नो aris네 डाल यह आप देखरिए में डालकर आद में इसमें होता है इसका सारा पानी निकल जाता है प्याहिए कोई भी केमिकल बचा है तो सारा नेकल के स्कुरू हो जाता है बस देखे ड्रेयर में बनके सूख जाएगा अब इसको इन्होंने बोरी में डाल के मार्किट में इसको आप सेल कर सकते हो इसको बहुत इजी प्रशाइस है कोई भी आदमी लगा सकता है इसको हो एक तो यह टाइप हो जाती है एक थ slap होती है कि अगर आपने कोई भी प्लाइं लहाना साथ में इसान हिस्ट्रिय न Rangers लगा रहे तो आप जो भी मरतिरियल रहे हो उनको दो वह जी कोटिंग करके या ब्ल Yak Oha कर शब्सब्स देए को आप मार्केरियों शले कर सकते हो नहीं आरे फें थीले लफिंट i.e. बात करते हैं एक हो तक हिसमें इसमाल में लगेगा ні सब्सक्राइब कर जाई गैगी तो आपका हड़का हंभी बनेगा इसलिए हVIDा स्क्रइए स्क्रणूबिं स्क्रूब यह जाती है कभी 65 भी हो जाती है तो प्राइज का डेली का जो होता है इसका डेली का प्राइज कुछ इक्स प्राइज नहीं है ने एप्रॉक्सिमिट बैली आपको निकालने के लिए बिताया है तो जो उसका ड्राइब वॉल है यह आपका पर केजी की परिशे 15 से 20 केजी का प्रॉफिट आपको पर केजी की पिशे निकल जाएगा तो इसको आप मुशीन को डेली भी अगर चिला देओ तो आप लुकी सा एक प्रक्शंगे अधाया है तो इसके तो इसके सात आप बहुद पूल जाएब और शैल में अपने अलग जगह ने बेचने जाना है वो जितने जो आपने आपने अप पेले किसी को दे रहे हो हाडवेर होलसेलर और उन्हें वह सेम ठाल रहे है क्योंकि एक ही लाइन का प्रड़क्त है कोई अलग प्रड़क्त नहीं है यह वह वायर के रेलेटीड है तो यह बहुत प्रॉफिटेबल बुजनेस है अगर कोई भी आदमी मेशीन को बाय करना चाता को बिजनस के बारे और भी कोई जानकरी चाहिए तो आप नीचे दिये के नंबर या कॉल पर वाटसाफ करके वाटसाफ मैसी करो हमें यह मशीन चाहिए तो उसकी आपको उसी तुरंद आपको डिटेल्स चाह रहेंगी आप इस बिजनस को शुरू करने के लिए बैंक से लो लिए तो उसी स्कीम के फायदा ठाते हों आज बिजनस शुरू करो तो बहुत बड़िया होगा आपके लिए बिजनस करोगे तो बहुत बड़िया है आपने मारी वीडियो लाज तक देखी आपका बहुत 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 पहली बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्स पसंद आई होगी तो प्लीज वुडियो को लाइक और सेर्व करना ना पूले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनस आइडियास पहुंचे सबसे पहले आपके तो